हलो फ्रिंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ वेच पलाओ जिसके इंग्रीडिन्ट हैं मेथी, धन्या पाउटर, जीरा, मिक्स वेजिटेबल्स, टमाटर, प्याज, अत्रक मिर्च, चावल और नमक हम ये पलाओ घी में बनाएंगे, उसमें आट कर देंगे जीरा, मेथी, फिर हम आट कर देंगे धन्या पाउटर, अब हम आट करेंगे अत्रक, मिर्च, प्याज, सभी को अच्छे से मिला देंगे और सब को फ्राय होने देंगे, प्याज की लाइट प्राउन हो जाने के पाद, हम इसमें आट करेंगे टमाटर, और फिर हम सारे मसाले को अच्छे से भून देंगे अब हम इसमें एट कर देंगे वेजिटेबल्स मैंने यहाँ पर वेजिटेबल्स ली हैं, मतर, आलो, न्यूट्री आप चाहें तो कोई भी सिजनल वेजिटेबल्स प्लाव में एड कर सकते हैं अब हम वेजिटेबल्स को मसालों के साथ मिक्स कर देंगे और इसे धिमी आंच में सॉफ्ट होने देंगे वेजेटेबल को थोड़ा साफ्ट होने के बाद हम इसमें एड़ कर देंगे भीगे हुए राइस हम जो राइस पुलाओ के लिए यूज करते हैं उसको 15-20 मिनट तक भीगो देना चाहिए ताकि जो हमारा पुलाओ बने वो खिला खिला बने अब हम राइस को वेजेटेबल के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे अब हम इसमें एड़ कर देंगे नमक नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें एड़ कर सकते हैं अब हम सभी को अच्छे से मिला देंगे इसके बाद हम एड़ करेंगे इसमें पानी पानी की quantity हम rice के according रखेंगे जितना rice है उससे double हम इसमें पाने लाल देंगे पुलाओ में बहुत सारी healthy vegetable एट की गई है इसलिए पुलाओ nutrient और vitamin rich होता है और ये खाने में बहुत ही light होता है अगर आप कभी low feel कर रहे हो या फिर कुछ light खाना चाते हो तो आप पुलाओ try कर सकते हैं अब हम इसे एक से दो सीटी तक पकाएंगे सीटी rice की quantity पर depend करता है अगर कम rice है तो हम ज़्यादा सीटी देंगे और अगर ज़्यादा rice है तो कम सीटी देंगे अब पुलाओ बनके तयार हो गया है हम अपनी gas को off कर देंगे और कुकर को थोड़ी देर ठंडा होने देंगे कुकर ठंडा होने के बाद इसे खोल देंगे हमने आज पुलाओ देसी गी में बनाया है देसी गी saturated fat है जिससे की पुलाओ खिला खिला बनता है अब हम serve करेंगे पुलाओ दिखो पुलाओ कितना खिला खिला बना है आप भी ये पुलाओ की सिंपल एंड इजी रेसिपी ज़रूर ट्रै कीजेगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएगा कि आपका पुलाओ कैसा बना अब मैं इंजोई करती हूँ वेजेटेबल पुलाओ अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजेगा और इसी तरह की वीडियो अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सबस्क्राइब करना मत बुलिए थैंक यू